केंद्र की मोदी सरकार ने अनुसूचित जाति से संबंधित छात्रों के लिए एक बड़ा तोहफा दिया है। इसमें ऐसे छात्रों को लाभ पहुंचाने के लिए मैट्रिकोत्तर छात्रवृत्ति में बड़ा फेरबदल करते हुए उनको मिलने वाली छात्रवृत्ति में 60 प्रतिशत की बढ़ोतरी की है, ताकि ये अपने उच्चतर शिक्षा को सफलतापूर्वक पूरा कर सके। केंद्र सरकार की इस योजना का लाभ तकरीबन डेढ़ करोड़ से ज्यादा छात्रों को सीधा फायदा मिलने वाला है। दरअसल केंद्र की मोदी सरकार ने अनुसूचित जाति से संबंधित छात्रों की पढ़ाई के लिए उनको मिलने वाले अनुदान में 60 प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। इसके लिए मोदी सरकार ने तकरीबन साठ हजार करोड़ का बजट पास किया है, जिसमें केंद्र सरकार द्वारा करीब पैंतीस हजार से ज्यादा की राशि केंद्र सरकार खर्च करेगी, बाकी की रकम राज्य सरकार द्वारा खर्च किया जाएगा। आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा यह अनुदान राशि अगले पाँच वर्षों के लिए निर्धारित की गई है। इससे पहले यह अनुदान राशि 1100 करोड़ रुपए थी। केंद्र सरकार की इसी योजना को भाजपा ने जन जन तक पहुंचाने का बीड़ा उठा लिया है। इसी को लेकर भाजपा के एससी एसटी मोर्चा के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र गोठवाल दिल्ली के बवाना जे जे कॉलोनी में पहुंचे, जहां उन्होंने पिछड़े वर्ग के लोगों को इस योजना के बारे में बताया, लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया। इस दौरान बवाना विधानसभा से भाजपा के प्रत्याशी रहे रविंद्र इंदिरा सहित भाजपा के अन्य कई कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। इस बारे में बात करते हुए एससी एसटी मोर्चा के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र गोठवाल ने बताया कि यह अनुदान राशि सीधे छात्रों के बैंक खाते में भेजी जाएगी। उन्होंने कहा कि इस योजना के माध्यम से यह प्रयास किया गया है कि कोई भी बच्चा अपनी पढ़ाई को बीच में ना छोड़े। भूपेंद्र गोठवाल ने बताया कि इस योजना का मकसद दलित समाज का उत्थान करना है, ताकि दलित समाज के बच्चे अपनी उच्चतम शिक्षा को जारी रख सकें और आगे बढ़ें और देश की तरक्की की ओर अग्रसर रहें। इस दौरान भूपेंद्र गोठवाल ने दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार पर भी जमकर निशाना साधा, में इजाफा किया है। अजीत कुमार, ईटीवी भारत, दिल्ली।
तो मैट्रिक के बाद हमारे छात्रों को अनुदान राशि मिलती थी, जिसे हम वजीफ़े के रूप में भी जानते हैं, उसकी राशि को मोदी जी ने 600 गुना बढ़ाया है। तो ये हम सबके लिए बहुत हर्ष का विषय है। पहले वो 1100 करोड़ रुपए लगभग पाँच साल का अनुदान होता था, अब उसको साठ हज़ार करोड़ रुपए मोदी जी सरकार द्वारा किया गया है। और इसको इसमें से पैंतीस हज़ार पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए लगभग ये केंद्र सरकार का अनुदान होगा। जो पहले 11 परसेंट होता था, अब केंद्र सरकार 60 परसेंट अपना अनुदान देगी इसमें। लेकिन ये हमारे लिए बड़ा दुर्भाग्य का विषय है कि हमारी जो राज्य सरकार है वो मैक्सिमम जो अनुसूचित वर्ग के लाभ वाली योजनाएं हैं अभी तक उसने दिल्ली सरकार में लागू नहीं करी, चाहे उसमें आयुष्मान योजना हो, चाहे जनधन योजना हो, बहुत सारी योजनाएं जिसमें सीधा अपने अनुसूचित वर्ग या गरीब आदमी को उसका लाभ मिलता था, वो अपने फर्जीवाल सरकार के कारण हमारे लोगों को लाभ नहीं मिल पा रहा।
मोटा मोटा समझो कि 1.5 करोड़ से भी ज़्यादा बच्चों को इसका लाभ मिलने वाला है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि देश का प्रधानमंत्री जिस दिन सदन संसद में गया, उसने पहले दिन ही अपने आप से कमिटेड और लगभग लगभग देश से कमिटेड किया गया कि इस बार का जो प्रधानमंत्री है वो गरीब, शोषित, पीड़ित व्यक्तियों का प्रधानमंत्री रहने वाला है और उन्होंने ये निर्धारित भी किया और उसका परिणाम भी है।
गौरतलब है कि केंद्र की मोदी सरकार लगातार हर वर्ग के लिए काम करने के लिए प्रतिबद्ध है। मोदी सरकार तमाम योजनाओं के माध्यम से देश की हर जनता तक लाभ पहुंचाने का काम किया जा रहा है। इसी फहरिस्त में अब केंद्र सरकार ने दलित वर्ग से जुड़े छात्रों की शिक्षा के लिए मिलने वाले अनुदान राशि में इजाफा किया है। दिल्ली से अपने सहयोगी अनुज झा के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.